फिर से एक बार आप सबका स्वागत है। आज के इस video में हम बात करने वाले हैं cloneit एप्लीकेशन क्या है और cloneit एप्लीकेशन को किस तरह से यूज किया जाता है। cloneit एप्लीकेशन की मदद से हम एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे हम एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में इमेज ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, वीडियो ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कोई एप्लीकेशन ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको cloneit एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना होगा cloneit. उसके बाद आप देख सकते हैं आपको इस एप्लीकेशन का लोगो कुछ इस तरह का दिखाई देगा। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको इसे ओपन करना होगा। तो यहाँ पर हम ओपन में क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अलाउ में क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको एक और फ़ोन लेना होगा, तो हम यहाँ पर एक और फ़ोन ले लेते हैं। यहाँ पर हम दूसरा फ़ोन लेंगे। इसमें भी हम cloneit एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। इसमें भी हम परमिशन दे देते हैं। यहाँ पर अलाउ में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप इस फ़ोन के डेटा को इस फ़ोन में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में डेटा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो जैसे हम इस फ़ोन का डेटा इसमें ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको सेंड में क्लिक करना होगा और यहाँ पर आपको रिसीव में क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अलाउ में क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सर्च अगेन यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे और यहाँ पर ये डिवाइस दूसरे डिवाइस को सर्च करेगा। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर टैप टू स्कैन में आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आप इसे स्कैन कर सकते हैं इस तरह से, तो हम इसे स्कैन कर लेंगे। यहाँ पर आपको ओके में क्लिक कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं इस फ़ोन का जो भी कांटेक्ट होगा वो आपको यहाँ पर मिलेगा। इस फ़ोन का एप्लीकेशन आपको यहाँ पर दिखाई देगा। इस फ़ोन का जो सेटिंग होगा, सिस्टम सेटिंग यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इस फ़ोन का फ़ोटो आप लेना चाहते हैं तो यहाँ से ले सकते हैं। इस फ़ोन का म्यूजिक लेना चाहते हैं तो यहाँ से ले सकते हैं। और इस फ़ोन का वीडियो लेना चाहते हैं तो यहाँ पर से आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे हम फ़ोटो सेलेक्ट करेंगे, ये वाला हम सेलेक्ट कर लेते हैं, म्यूजिक सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पर वीडियो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद नीचे में आपको दिखाई देगा click here to choose details, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। और जैसे आप फ़ोटो लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर फ़ोटो में क्लिक कर देना है। और कौन-कौन सा फ़ोटो आप लेना चाहते हैं आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह से एप्लीकेशन का ऑप्शन में आप यहाँ पर क्लिक करके आपको कौन-कौन सा एप्लीकेशन लेना है आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हैं। म्यूजिक आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं कौन-कौन सा म्यूजिक लेना चाहते हैं। वीडियो सेलेक्ट कर सकते हैं कौन-कौन सा वीडियो लेना चाहते हैं। फाइल आप यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हैं कौन-कौन सा फाइल आप यहाँ पर से लेना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टार्ट में क्लिक कर देना है। इस तरह से आप एक फ़ोन के डेटा को दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस तरह से आप cloneit एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर अभी हम फ़ोटो ट्रांसफ़र कर लेते हैं। यहाँ पर स्टार्ट में आपको क्लिक कर देना है। इस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पर इस फ़ोन का जो भी फ़ोटो था वो यहाँ पर इंपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर कुछ देर के लिए वेट करना है। इस तरह से आप cloneit एप्लीकेशन को यूज करके किसी भी फ़ोन का डेटा आप एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आपको ये video पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय, thank you.